पैसे निकालने के लिए अब आप लोगों को ATM कार्ड की कोई भी ज़रूरत नहीं है। आज से पहले आपने जब भी ATM से पैसे निकाले, आप लोगों को कार्ड की ज़रूरत थी, यानी आपके पास जो डेबिट कार्ड होता है उसी से ATM से आप पैसे निकाल सकते हैं। लेकिन अब एक ऐसी चीज होने वाली है कि आप ATM से पैसे भी निकाल लेंगे और आपको कार्ड की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। बिल्कुल मैं सही कह रही हूँ, आने वाला वक्त ऐसा होगा कि आप विदाउट ATM कार्ड अपना पैसा ATM से निकाल पाएंगे। लेकिन अब ये होगा कैसे? सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आजकल ऑनलाइन पेमेंट यानी UPI, unified unified interface payment की अगर हम बात करें तो उसके चलते आप लोगों के लिए आसानी ये हो गई है कि आप कहीं भी चले जाते हैं, आप कहीं भी चले जाते हैं, वहां पर आपके पास जेब में Cash नहीं होता, फिर भी आप जो है मोबाइल एप्लीकेशंस की बात करें यानी यूपीआई की बात करें, चाहे वो गूगल पे हो, चाहे वो पेटीएम हो, चाहे वो कोई भी ऐसा ऐप हो जिसके तहत आप पेमेंट करते हैं। और इसी आदत ने लोगों को बिगाड़ के रख दिया है। इसी के साथ साथ लोग अपना क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड भी कैरी नहीं करते। ये मुश्किलातों का जो है वो सामना लोगों को जरूर करना पड़ा। अब इसी को मद्देनजर रखते हुए आपको मैं बता दूं कि पेमेंट मार्ट जो है वो इंडिया में लॉन्च किया जा रहा है। हालांकि इस पेमेंट मार्ट का ट्रायल जो है वो चल रहा है, जिसे आप वर्चुअल ATM भी कह सकते हैं, यानी आपके पास ना होते हुए भी ये ATM जैसा ही काम करेगा। अब आप कहेंगे कि ये काम कैसे करेगा जबकि हमारे पास कोई चीज है ही नहीं। आपको चाहिए एक स्मार्टफोन, आपको चाहिए मोबाइल एप्लीकेशन और तीसरा नंबर आपको चाहिए इंटरनेट। ये तीनों चीजें तो हमारे पास अभी भी है, लेकिन आप बिना ATM के Cash नहीं निकाल सकते। बट अब आने वाले समय में आप निकाल पाएंगे, क्योंकि आरबीआई जो है यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है वो पेमार्ट इंडिया के साथ छह महीने से जो है वो लिंक्ड में है और ये ऐप बहुत अच्छा काम कर रहा है। आपको पेमार्ट इंडिया का ऐप जो है वही डाउनलोड करना होगा। और मैं आपको ये भी बता दूं, सिर्फ एक आपके पास स्मार्टफोन होना चाहिए, मोबाइल एप्लीकेशन होनी चाहिए और तीसरा आपके पास जो है वो इंटरनेट फैसिलिटी होनी चाहिए। अगर आप दूर दराज के इलाकों में चले जाते हैं वहां पर तो आपको ATM दिखाई ही नहीं देते। जो एक दो ATM होगा वो सिटी में होगा, तो आपको गांव से चल के इतनी दूर आना पड़ता है। इसी झंझट को खत्म करने के लिए किया गया है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये काम कैसे करता है। अब आप कहेंगे कि पेमार्ट इंडिया जो है वो काम कैसे करेगा, आसान भाषा में कह दूं ये पेमेंट पेमेंट मार्ट जो है वो काम कैसे करेगा। मैं आपको ये बता दूं, पेमार्ट काम इसी तरह से करेगा, यानी पेमार्ट काम इस तरह से करेगा, जितनी भी आपके नियर बाय शॉप्स होंगी, सब शॉप्स नहीं होंगी, कुछ शॉप्स होंगी जिन्हें पेमार्ट इंडिया चुन लेगा। और आपको क्या करना है, उस दुकान पर जाना है। जैसे आप आज से पहले, अब तो आप ऑनलाइन अपना रिचार्ज करते हैं, आप पहले ऑनलाइन रिचार्ज नहीं कर पाते थे, आपको मोबाइल शॉप पर जाना पड़ता था, जो व्यक्ति रिचार्ज करता था आपको उसे पैसा देना पड़ता था। अब मैं आपको बता दूं, इसी तरह की कुछ शॉप्स होंगी जिसमें आप पेमार्ट जब आप ऐप डाउनलोड करेंगे आपको पता चल जाएगा, उस शॉपकीपर का नाम आ जाएगा, उसकी शॉप की लोकेशन आ जाएगी और उसका मोबाइल नंबर आ जाएगा।
आपको उसके पास जाना होगा और आपको कहना होगा कि आप मुझे Cash दे दें, यानी वो आपको Cash देने से मना नहीं कर सकता। आपको सिर्फ वहां पर जाना है और वहां पर आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, लेकिन शर्त यह है कि आपका मोबाइल नंबर जो है आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक होना चाहिए और वो मोबाइल एप्लीकेशन में भी दिखाना चाहिए कि आपका मोबाइल नंबर जो है वो लिंक है। तो बिल्कुल जब आपके मोबाइल पर ओटीपी आएगा, आप ओटीपी दुकान वाले को देंगे, वो डालेगा, फिर वो आपको Cash दे देगा। लेकिन अब यहाँ पर एक बात है जो आपको ध्यान में रखनी है, ये जो पेमेंट वाला सिस्टम है ये छोटे के लिए, यानी छोटी अमाउंट की अगर पेमेंट हो उसके लिए है, अगर बड़ी अमाउंट की पेमेंट करेंगे उसके लिए नहीं है, क्योंकि आजकल दुकानदारों के पास भी ऑनलाइन सिस्टम के बाद ज्यादातर Cash नहीं होता। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि फिनटेक्स कंपनी जो है, यानी फिनटेक्स फर्म की अगर हम बात करें जो चंडीगढ़ की, उसने जो है ऑलरेडी इसे चला के रखा हुआ है। दिल्ली, हैदराबाद, चेन्नई और मुंबई में ये ऑलरेडी जो है वो काम कर रहा है। और आपको ये भी बता दें, फिनटेक्स फर्म ने जो है इंडिया बैंक और जम्मू कश्मीर बैंक और, और भी बहुत सारे बैंकों के साथ लिंक करके रखा हुआ है और आरबीआई के संपर्क में भी छह महीने से है। यानी अब आपको अगर ATM से पैसा निकालना है, आपका स्मार्टफोन, आपका मोबाइल ऐप और आपका इंटरनेट जो है, आप कहीं भी होंगे, आपको डेबिट और क्रेडिट कार्ड को कैरी नहीं करना, आपका पैसा आपके हाथ में और आपको भारी भरकम वॉलेट उठाने की भी जरूरत नहीं है और किसी से कुछ शेयर करने की जरूरत नहीं है। जब चाहे पैसा निकालो, जब चाहे किसी से भी पैसा ले लो।